कम से कम इसमें जो है दस पंद्रह घर जो है ये मलबे में पूरी चपेट में आकर ये दब गए हैं और ये पूरा गांव जो है, ये पूरा गांव जो है ये प्रभावित है और ये रहने लायक नहीं है।
आप तक ये खबरें दिखाने, यहाँ पे किस तरह का हाल है, कैसा मंजर है। ये देखिए यहाँ पे जो घर है इसकी स्थिति देखिए, किस तरह से यहाँ लोगों ने अपनी जान बचाई होगी। ये आप सोच के देखिए कैसा मंजर रहा होगा जब आपके ऊपर से इतना बड़ा landslide आता है। पीछे जितने मकान होते हैं वो सारे उस landslide के नीचे दबने शुरू हो जाते हैं। लगातार इस तरह की घटनाएं उत्तराखंड में बढ़ रही हैं। हम इस समय ग्राउंड जीरो से हैं और तिनगढ़ एक जगह है जहां पर 20 मकान क्षतिग्रस्त हुए हैं और आपदा के चलते हुए ये घटना हुई है। देखिए हम ग्राउंड जीरो से आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं, तस्वीरें बेहद ज्यादा डराने वाली है। देखिए जहां मैं इस समय खड़ा हूं, ये देखिए ये मकान हुआ करते थे और किस तरह से मकान यहाँ पे जो लेंटर है वो टूट के पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गया। यहाँ पर जो लोग रहते थे, आप ये देखिए क्या हाल हुआ होगा उनका। देखिए यहाँ दिखाना चाहूंगा, ये पूरा भरा पूरा घर है और यहाँ पे अभी भी सामान मौजूद है और किस तरीके से पूरा ये इनकी जो छत होती थी वो पूरी दरक के नीचे आ जाती है। जहां मैं खड़ा हूं ये भी पूरी छत में आप देख सकते हैं कितनी बड़ी-बड़ी दरारें आ गई हैं। इस, इसके बाद मैं आपको वो तस्वीरें भी दिखाऊंगा जो काफी डराने वाली हैं। पहले ये तस्वीर दिखाता हूं। देखिए इस तस्वीर में यहाँ तमाम वो चीजें हैं जो घर गृहस्थी में घरेलू आइटम हैं, वो जो यूज में आते हैं। और देखिए लोगों ने यहाँ से जब पानी आनी शुरू हुआ तो लोगों ने अपनी जान बचाई, यहाँ से भागकर जान बचाई। देखिए टेलीविजन है, कुर्सियां हैं, बाल्टी हैं, तमाम वो सामान है, पलंग है, तमाम वो सामान है जो यहाँ पर लोगों की जरूरत के हुआ करते थे, लेकिन आज वो इस, इन सब चीजों से महरूम हैं। और देखिए अब जो मैं आपको अब तस्वीर दिखा रहा हूँ तिनगढ़ गांव की है और तिनगढ़ में से ग्राउंड जीरो से मैं आपको तस्वीरें दिखा रहा हूँ। देखिए यहाँ पर ये स्थिति, ये जो तस्वीर है जहां मैं आपको ये दिखा रहा हूं, ये पूरा आपको मलबा दिख रहा होगा। ये मलबे के नीचे तकरीबन 8 से 10 मकान दबे हुए हैं। जहां इस समय हम ऊपर जाने की कोशिश कर रहे हैं, ये इसके नीचे, इस मलबे के नीचे 10 से 12 मकान दबे हुए हैं। ये देखिए मलबा आता है, पहले वहां से पानी आता है जो अभी भी दिख पा रहा होगा आपको। पानी आने की शुरुआत होती है, पानी आने की शुरुआत के बाद मकानों में दरार आने शुरू हो जाती है। लोगों को खतरा महसूस होता है, उन्होंने अपना यहाँ से गांव में से निकलना शुरू कर देते हैं। थोड़ी सी ही देर में पूरा मामला जब आता है तो ये दरारें बढ़नी शुरू हो जाती हैं। दरारें बढ़ने के साथ-साथ यहाँ पे landslide आ जाता है। landslide जब आता है तो पूरी घटना सामने के गांव से कहीं से कैप्चर कर ली गई, जो हमने वीडियो आजकल वायरल भी चल रहा है। पूरे गांव पे ऊपर से त्रासदी आती है और तमाम सारे मकान पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो जाते हैं। यहाँ के निवासी हैं मेरे साथ, इनसे पूछेंगे क्या हुआ था, मैं आपसे जानना चाहता हूँ क्या हुआ था यहाँ के बारे में, क्या जानते हैं, कितने ऐसे मकान हैं जो अभी नीचे दबे हुए हैं?
ये जो है, मैं मनमोहन सिंह रावत बोल रहा हूँ, थातीबूढ़ा केदार से हूँ, लोकल हूँ, स्थानीय हूँ। ये कुल मिला के जो देखने वाली जो बात है, यहाँ पर जो है पहले ही जो है यहाँ की भूगर्भीय सर्वे रिपोर्ट जा रखी है कि ये भूस्खलन प्रभावित क्षेत्र है, लेकिन शासन प्रशासन की अनदेखी का ये शिकार हुआ है ये गाँव। और अगर इसको समय रहते पहले अगर इसका विस्थापन किया होता तो आज ये मंजर ना होता।
अच्छा, कितने कितने घर अभी नीचे दबे हुए हैं यहाँ पे?
ये जो है कम से कम इसमें जो है दस पंद्रह घर जो है ये मलबे में पूरी चपेट में आकर ये दब गए हैं और ये पूरा गांव जो है, ये पूरा गांव जो है ये प्रभावित है और ये रहने लायक नहीं है।
अच्छा, ये जनहानि कितनी हुई होगी यहाँ पे?
ये इस ये इत्तेफाक की बात रही है कि ये सामने जस्ट इसके सामने तोली गांव है और यहाँ पर जो है दो लोग, एक माँ और एक बेटी की जो है मलबे में दबने से मौत हो गई थी। और इत्तेफाक की बात ये रही है कि दिन में जो है सारा शासन प्रशासन वहां था और ये पूरा खाली कराया जा चुका था।
देखिए, यहाँ मैं आपको और तस्वीरें दिखा रहा हूँ। यहाँ ग्राउंड जीरो से हम आपको ये तस्वीरें दिखा रहे हैं। ये देखिए, यहाँ पूरा दलदल हो चुका है, पूरी सब चीजें एकदम नीचे बैठ गई हैं, क्योंकि जो ऊपर से landslide जब होता है तो यहाँ 10 से 15 मकान हुआ करते थे और वो सारे इन दलदल के नीचे हैं इस समय। और देखिए, अब मैं इस घर में, घर की भी स्थिति दिखाना चाहूंगा। देखिए, ये जो घर है, यहाँ जो हम आपको दिखाने की कोशिश करेंगे कि जो यहाँ घर है इसकी क्या स्थिति हुई है। ऐसे तमाम पूरे गांव के जो घर थे उनकी स्थिति बहुत ज्यादा दयनीय हो चुकी है। देखिए, सामने जो देख पा रहे होंगे वो शौचालय हुआ करता था गांव का, और गांव के शौचालय की हालत देखिए क्या हो गई है। यहाँ से तमाम जितने लोग थे उन सभी को यहाँ से शिफ्ट कर दिया गया है और यहाँ की जो स्थिति है बेहद ज्यादा दयनीय है। ग्राउंड जीरो से हम यहाँ पे पहुंचे हैं आप तक ये खबरें दिखाने, यहाँ पे किस तरह का हाल है, कैसा मंजर है। ये देखिए, यहाँ पे जो घर है इसकी स्थिति देखिए, किस तरह से यहाँ लोगों ने अपनी जान बचाई होगी। ये आप सोच के देखिए कैसा मंजर रहा होगा जब आपके ऊपर से इतना बड़ा landslide आता है, पीछे जितने मकान होते हैं वो सारे उस landslide के नीचे दबने शुरू हो जाते हैं। लगातार इस तरह की घटनाएं उत्तराखंड में बढ़ रही हैं, जिसको देखते हुए अब राज्य सरकार के मुखिया ने भी नीति आयोग में इस बात की डिमांड रखी थी कि उन्हें यहाँ पर और मत चाहिए इस तरह की व्यवस्था बनाने के लिए। अब देखने वाली बात ये होगी कि राज्य सरकार इनको कहाँ पर विस्थापित करने की गुजारिश करती है या कहाँ स्थान दे पाती है। जब जल प्रलय आता है या landslide होती है, उसके बाद की वो तस्वीरें जो शायद आपने नहीं देखी होंगी, ग्राउंड जीरो से मैं आपको दिखा रहा हूं उस घर की। यहाँ तमाम ऐसे घर हुआ करते थे। देखिए, पानी ने अपने आप रास्ता बना लिया और ये पूरा landslide होता हुआ पानी अपनी जगह बनाता हुआ आया और यहाँ जितने भी मकान थे वो सब पूरी तरह से नेस्तनाबूत हो गए। देखिए, यहाँ पे अगर मैं बात करूं, ये सब मकान के नीचे तमाम तमाम सामान दबा हुआ है। देखिए ये बेहद ज्यादा मलबा है इसके ऊपर और इसमें कई सामान दबे हुए हैं। और यहाँ पे जितने भी लोग थे उन्होंने, एक तो उनके लिए काफी अच्छा रहा है, किस्मत उनकी अच्छी रही। जब पानी आया तो उन्हें इस बात का अंदाजा हो गया कि पानी जब आ रहा है तो निश्चित रूप से कोई ना कोई दिक्कत हो सकती है। तो उन्होंने पानी का एहसास करा और मकानों में जैसे ही दरारें बढ़नी शुरू हुई, उन लोगों ने अपने परिवारों को साथ लेकर यहाँ से निकलना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से यहाँ तमाम 18 से 20 परिवार ऐसे हैं जिनकी जान बच सकी। ये एक बेहद डरावनी तस्वीरें हैं जो मैं आपको दिखा रहा हूँ ग्राउंड जीरो से। सभी लोगों को यहाँ से विस्थापन करने की जो मांग चल रही, चली आ रही थी पिछले काफी सालों से, अब ऐसा लग रहा है कि सरकार एक बड़ा कदम उठाते हुए इन लोगों को विस्थापित करेगी। कैमरामैन सोहन परमार के साथ अभिषेक सिन्हा, Times Navbharat, तिनगढ़।